Hello everyone, welcome back to my channel solo traveller. और जैसा कि आपको पता है कि भाई पेट्रोल के प्राइस बढ़ते ही जा रहे हैं और इस समय इलेक्ट्रिक व्हीकल का जो रिवोल्यूशन है उसको बहुत ही ज़्यादा दम दिया जा रहा है। और यहाँ पे काफ़ी बड़े बड़े प्लेयर्स हैं मार्केट में जो उतर आए हैं। तो उनमें से जो दो मेजर प्लेयर हैं वो एक आपका है टी वी एस और दूसरा है आपका एथर एनर्जी। तो भाई इन दोनों के ही कुछ अपने प्रोडक्ट्स हैं। तो यहाँ पे जो आपका टी वी एस है उसकी तरफ से आपकी iQube है जो इलेक्ट्रिक आपकी स्कूटर है, और वहीं पे जो एथर है उसने अपना एक नया इलेक्ट्रिक स्कूटर लॉन्च किया है जिसका नाम है आपका Rizta। तो इनके बारे में हम कंपेयर करने वाले हैं। अगर आप भी कोई इलेक्ट्रिक स्कूटर लेना चाह रहे हो और इन दो स्कूटर के बीच में अगर आप कंफ्यूज हो तो भाई जल्दी से इस वीडियो को लास्ट तक देख लीजिए, तो आपका जो कन्फ्यूज़न है वो दूर हो जाएगा। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं इन दोनों के वेरिएंट्स की। तो सबसे पहले मैं iQube की तरफ ले चलता हूँ। तो यहाँ पे iQube के पाँच वेरिएंट आते हैं टोटल। तो जो सबसे छोटा वेरिएंट है वो आपका टू पॉइंट टू किलोवाट की मोटर के साथ आता है और उसका नाम आपका है iQube S। उसके ऊपर जो आप वेरिएंट जाओगे वो आपका टू पॉइंट टू किलोवाट के साथ आता है, बट वहाँ पे S T लग जाता है, तो वहाँ पे आपको कुछ स्पेशल जो कनेक्टिंग फीचर्स हो जाते हैं वो आपको मिल जाते हैं। बाकी वो भी आपका टू पॉइंट टू किलोवाट की मोटर के साथ ही आता है। इसके ऊपर अगर आप जाओगे तो थ्री पॉइंट फोर किलोवाट की मोटर के साथ आपको आएगी। उसमें भी आपके दो वेरिएंट हो जाएंगे, एक नॉर्मल वाला और एक आपका S T। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि नॉर्मल वेरिएंट और जो S T variant है इसमें परफॉर्मेंस में कोई डिफरेंस नहीं है, बॉडी में कोई डिफरेंस नहीं है, सिर्फ आपके जो कनेक्टिव फीचर्स हैं वो आपके स्पेशल मिल जाएंगे। तो अगर आप थोड़े टेक सेवी बंदे हो, आपको ये टेक्निकल फीचर्स जो है ये ज़्यादा पसंद है कि हाँ भाई आपको टच स्क्रीन चाहिए, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी और ये सारी चीज़ें चाहिए, तो आप S T variant की तरफ जा सकते हो थोड़ा सा एक्स्ट्रा प्राइस दे के। इसके अलावा जो इसका जो सबसे कहते हैं ना जो प्रीमियम आपका जो वर्जन है वो आपका फाइव पॉइंट वन किलोवाट की मोटर के साथ आता है, जो आपका सिर्फ और सिर्फ S T variant में आता है। अब आपको ले चलते हैं Rizta की तरफ। तो यहाँ पे आपको टोटल तीन वेरिएंट देखने को मिल जाते हैं। पहला वेरिएंट जो बेस वेरिएंट है Rizta S, ये आपका टू पॉइंट नाइन किलोवाट की मोटर के साथ में आता है। इसके ऊपर अगर आप जाओगे तो दो वेरिएंट मिल जाएंगे, एक आपका rizta Z two point nine और दूसरा आपका rizta Z three point seven. तो ये सारे आपके वेरिएंट्स आ गए। अब थोड़ी सी प्राइसिंग की बात कर लेते हैं। तो भाई iQube का जो बेस वेरिएंट है वो आपका एक लाख दो हज़ार के आसपास का आपका आता है और जो सबसे टॉप वेरिएंट है वो आपका एक लाख पचासी हज़ार के आसपास आता है। थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, बट मैं आपको स्क्रीन पे पांचों ही वेरिएंट की प्राइसिंग शो कर दूंगा। अब आपको ले चलते हैं Rizta की तरफ। तो यहाँ पे जो इसका जो सबसे लोअर वेरिएंट है वो आपका एक लाख बाईस हज़ार रुपये के आसपास आता है और जो इसका सबसे अपर वेरिएंट है ये आपका एक लाख छप्पन हज़ार के आसपास आता है। थोड़ा बहुत डिफरेंस हो सकता है, ये भी मैं आपको स्क्रीन पे तीनों ही वेरिएंट की प्राइसिंग जो है वो शो कर दूंगा। तो ये आपकी प्राइसिंग में आ गया।
अब बात कर लेते हैं रेंज की, क्योंकि जहाँ पे इलेक्ट्रिक स्कूटर को लोग कंफ्यूज होते हैं तो सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो आपकी रेंज, क्योंकि आपको पता है कि आप भाई किसी काम से कहीं निकले हैं या पे कहीं पे आप कम्यूट कर रहे हो तो आप बीच में अपने इलेक्ट्रिक स्कूटर को चार्ज नहीं कर सकते, क्योंकि इसको चार्ज लेने होने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है, तो आपको रेंज का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना होता है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं iQube की तरफ। तो जैसा कि मैंने बताया यहाँ पे आपके पांच वेरिएंट आते हैं, बट अगर आप एस टी को हटा दो क्योंकि वहाँ पे रेंज में कोई डिफरेंस नहीं है, तो देखा जाए तो मोटर के हिसाब से तीन वेरिएंट आते हैं आपके two point two, three point four और फाइव पॉइंट वन। तो यहाँ पे तीन रेंज आपको देखने को मिल जाती हैं। जो सबसे बेस वेरिएंट है टू पॉइंट टू किलोवाट की मोटर के साथ आता है, वहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है पचहत्तर किलोमीटर की रेंज। इसके अलावा अगर आप थोड़ा सा ऊपर जाओगे, जो थ्री पॉइंट फोर किलोवाट की मोटर के साथ आती है, वहां पे आपको मिल जाएगी हंड्रेड किलोमीटर की रेंज। और जो इसका सबसे प्रीमियम वर्जन है, वहां पे जहां पे आपको फाइव पॉइंट वन किलोवाट की मोटर मिलती है, वहां पे आपको मिल जाती है एक सौ पचास किलोमीटर की रेंज, यानी डेढ़ सौ किलोमीटर की रेंज। अब बात कर लेते हैं Rizta की तरफ। तो यहाँ पे आपके टोटल तो तीन वेरिएंट आते हैं, बट कनेक्टिव फीचर्स को मैं हटा देता हूँ, मोटर की बात कर लेता हूँ। तो यहाँ पे दो ही मोटर मिल रही है, टू पॉइंट नाइन और थ्री पॉइंट सेवन। तो यहाँ पे टोटल दो रेंज आपको देखने को मिल जाती है। तो जो पहली रेंज है आपकी टू पॉइंट नाइन किलोवाट की मोटर के साथ, वो आपको देती है हंड्रेड किलोमीटर की रेंज, और जो दूसरी आपकी मोटर है थ्री पॉइंट सेवन किलोवाट की पावर के साथ, वो आपको दे देती है एक सौ पच्चीस किलोमीटर की रेंज। तो iQube कहीं ना कहीं रेंज के मामले में Rizta से थोड़ा सा आगे निकल जाती है कि वहाँ पे आपको डेढ़ सौ किलोमीटर की रेंज मिलती है, तो कहीं ना कहीं आपको ज़्यादा लंबे समय तक लास्ट करेगी। बट जैसा कि आपको पता है कि आप इंटरसिटी ट्रांसपोर्ट नहीं करने वाले, आप अपने ही सिटी में घूमने वाले हो, क्योंकि आप दूसरी सिटीज़ के लिए जाने के लिए मुझे नहीं लगता कि इलेक्ट्रिक स्कूटर्स अभी तक कैपेबल हो पाए हैं। तो यहाँ पे मुझे लगता है कि पच्चीस तीस किलोमीटर की जो रेंज है वो उतना बड़ा इफेक्ट नहीं डालती। कोई भी अगर स्कूटर आपकी हंड्रेड प्लस रेंज दे रही है तो आपके डेली कम्यूटिंग के लिए सफिशियंट है, क्योंकि आपको ऑफिस जाना है, ऑफिस से घर आना है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे चार्जिंग टाइम की, क्योंकि भाई रेंज तो आपको मिल रही है, बट इन केस आप किसी दोस्त के आगे और आपकी रेंज खत्म हो जाती है या फिर स्कूटर डिस्चार्ज हो जाता है, तो आपको कितना टाइम वेट करना पड़ेगा ये भी आपको पता होना चाहिए। तो सबसे पहले कर लेते हैं iQube की बात। तो जैसा मैंने आपको बताया कि तीन तरह की मोटर के साथ आता है, तो ज़ीरो टू एट्टी परसेंट का ज़्यादातर फिगर आपको देखने को मिल जाता है, क्योंकि हंड्रेड परसेंट हर कोई चार्ज हमेशा नहीं करता है। ओवरनाइट अगर आप लगा देते हो तो हंड्रेड परसेंट ऑलरेडी आपकी चार्ज हो जाएगी भाई, आठ दस घंटे की रात होती है, इससे ज़्यादा टाइम तो वैसे भी नहीं लेने वाले। लेकिन दिन में इनकेस अगर कोई इमरजेंसी आपको इसको चार्ज करना पड़ता है तो iQube का जो सबसे बेस वेरिएंट है टू पॉइंट टू किलोवाट की मोटर के साथ आता है, आता है वो आपका दो घंटे में zero to eighty percent charge होता है। उसके जस्ट ऊपर वाला आपका थ्री पॉइंट फोर का जो नॉर्मल वेरिएंट वाला आता है वो आपका चार्जिंग टाइम लेता है चार घंटे तीस मिनट। उसके ऊपर अगर आप जाओगे तो थ्री पॉइंट फोर में आपका एस वेरिएंट आएगा, उसके ऊपर आपका एस टी वेरिएंट आएगा, और उसके बाद लास्ट में आपका फाइव पॉइंट वन किलोवाट का एस टी वेरिएंट आता है। तो फाइव पॉइंट वन किलोवाट वाला आपका चार घंटे अट्ठारह मिनट लेता है। उसके नीचे अगर आप आओगे जो थ्री पॉइंट फोर का एस टी वेरिएंट है वो आपका तीन घंटे ले रहा है। उसके जस्ट नीचे थ्री पॉइंट फोर का जो एस वेरिएंट आता है वो आपका चार घंटे तीस मिनट लेता है।
तो ये टोटल इसकी चार्जिंग का जो टाइम है वो है। तो अब आते हैं Rizta की तरफ। तो यहाँ पे जो इसके दो वेरिएंट है, जो आपका Rizta S है और Rizta Z है, जो आपका टू पॉइंट नाइन किलोवाट की मोटर के साथ आता है, वो दोनों ही वेरिएंट है आपका पाँच घंटे पैंतालीस मिनट लेते हैं zero to eighty percent charge होने में। वहीं पे जो इसका टॉप वेरिएंट आता है Rizta Z का, जो आपका three point seven kilowatt की मोटर के साथ आता है, वो आपका चार घंटे तीस मिनट लेता है। बट यहाँ iQube जो है वो तेज चार्ज हो रहा है, बट यहाँ पे आपका जो इनका जो चार्जर है उसके वॉट में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है। जहाँ पे iQube के जो पांचों वेरिएंट है वहाँ पे आपको साढ़े नौ सौ वॉट का चार्जर मिलता है। वहीं पे अगर आप Rizta में जाओगे तो यहाँ पे जो नीचे के दो वेरिएंट हैं आपका Rizta S two point nine और Rizta Z two point nine, वहाँ पे आपको साढ़े तीन सौ वॉट का चार्जर मिलता है। वहीं पे जो इसका टॉप वेरिएंट है आपका Rizta Z three point seven, वहाँ पे आपको सात सौ वॉट का चार्जर मिलता है। तो ये आपके डिफरेंसेस थे। तो अब बात कर लेते हैं भाई ड्रैगस्टर्स की। जैसा कि आपको पता है ड्रैग करता हूं मैं अपने चैनल्स पे, तो यहाँ पे टॉप स्पीड की बात अगर ना हो तो ये जो आपका वीडियो है अधूरा रह जाएगा। तो पहले करते हैं iQube की तरफ। तो जैसा कि मैंने आपको बताया पांच वेरिएंट है, बट मोटर के हिसाब से तीन ही वेरिएंट है, two point two, three point four और फाइव पॉइंट वन। तो यहाँ पे आपको जैसे कि रेंज में तीन तीन आपको मिल रहा था सेगमेंट, वैसे यहाँ पे स्पीड में भी तीन ही सेगमेंट मिलते हैं। जो सबसे बेस आपका इसका मोटर आता है टू पॉइंट टू, उसकी जो टॉप स्पीड है वो आपकी है पचहत्तर किलोमीटर पर आवर। वहीं पे इसका जो थ्री पॉइंट फोर किलोवाट वाली मोटर आती है जिसमें आपको तीन मॉडल मिलते हैं, वहाँ पे जो आपकी टॉप स्पीड है वो आपकी है अठहत्तर किलोमीटर पर आवर। और जो इसका टॉप वेरिएंट आता है फाइव पॉइंट वन किलोवाट की मोटर के साथ एस टी वेरिएंट, एक ही वेरिएंट आता है, तो वहां पे आपको मिलती है बयासी किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड। अब ले चलता हूँ Rizta की तरफ। तो भाई यहाँ पे कोई भेदभाव इन्होंने नहीं किया है, बिल्कुल बराबरी से बंटवारा किया है। तो इसके जो तीनों ही वेरिएंट आते हैं, चाहे आपके two point nine kilo watt वाले हो या three point seven kilo watt के हो, तीनों के ही आपकी top speed अस्सी किलोमीटर पर आवर्स की है। तो यहाँ पे देखा जाए तो टॉप वेरिएंट आपकी इससे थोड़ी सी नीचे ज़रूर है, बट यहाँ पे जो बेस वेरिएंट मिल रहा है, जो सेकंड बेस वेरिएंट मिल रहा है, वो आपकी जो iQube है इसके दोनों ही वेरिएंट से ज़्यादा टॉप स्पीड प्रोवाइड करती है। एक्सेलरेशन की बात कर रहा हूँ तो उसमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। जहाँ पे जो iQube है ये आपका फाइव फोर पॉइंट फाइव सेकेंड में ज़ीरो टू फोर्टी की स्पीड अचीव करता है। वहीं पे जो Rizta है वो भी आपका फोर पॉइंट सेवन सेकेंड में ज़ीरो टू फोर्टी अचीव कर लेता है। उतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं है क्योंकि दोनों मैं स्कूटर्स चला चुका हूँ, तो मुझे नहीं लगा कि टॉप स्पीड में उतना ज़्यादा या फिर जो एक्सेलरेशन उतना ज़्यादा डिफरेंस आने वाला है। यहाँ पे एक काफ़ी अच्छी चीज़ है जो राइड करते हुए मुझे पता चला कि दोनों की राइड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, दोनों के सीट्स ज़्यादा कंफर्टेबल है। बट अगर आप पिलियन के साथ राइड करने वाले हो तो जैसा कि Rizta एक फैमिली स्कूटर है, तो यहाँ पर जो पिलियन वाली सीट है ये काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है, काफ़ी ज़्यादा वाइड है। तीन लोगों को तो मैं वैसे भी कभी अलाउड नहीं करूंगा, ना ही प्रमोट करूंगा, बट दो लोगों के हिसाब से भी अगर आप पीछे पिट्ठू लेके बैठते हो या बैग लेके बैठ रहे हो तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल होने वाला है। iQube की सीट्स भी कंफर्टेबल है, बट अगर Rizta से कंपेयर करोगे तो वहाँ पे उतनी ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं है। Rizta को कहीं ना कहीं एज मिल जाता है। अब बात कर लेते हैं बूट स्पेस की। तो जहाँ पे Rizta के जैसे कि सीट्स बड़ी हैं, ज़्यादा ज़्यादा वाइड हैं, तो यहाँ पे चौंतीस लीटर का बूट स्पेस आपको मिल जाता है। साथ ही आगे की तरफ एक्सेसरीज में एक बैग भी मिलता है जहाँ पे आपको ऑलमोस्ट बाईस लीटर का बूट स्पेस मिल जाएगा, बट वहाँ पे लगा हुआ नहीं है तो उसकी बात नहीं करूँगा, क्योंकि आफ्टर मार्केट आप चाहोगे तो iQube में कहीं ना कहीं से जुगाड़ करके लगा ही लोगे। इंडिया है, जुगाड़ हर जगह मिलता है। iQube में जो पीछे का बूट स्पेस है वो आपका बत्तीस लीटर का है, तो यहाँ पे Rizta का कहीं ना कहीं बूट स्पेस है थोड़ा सा ज़्यादा है, स्लाइटली ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा नहीं है, चौंतीस वर्सेस बत्तीस है, बट दो लीटर का भी सामान जो होता है भाई, एक पेप्सी की दो लीटर की एक बोतल जो है एक्स्ट्रा आप इसमें रख सकते हो, तो यहाँ पे आपको ये एज मिल रहा है। तो भाई अब किसकी बात करनी है, अब बात करनी है राइड क्वालिटी की। तो जैसा कि मैंने दोनों ही इलेक्ट्रिक स्कूटर्स को चला के देखा तो यहाँ पे एक काफ़ी बड़ा डिफरेंस है जो इन दोनों स्कूटर्स में आया है कि स्लो स्पीड पे दोनों की राइड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, हैंडल की जो मूवमेंट है काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, कंफर्ट ज़्यादा अच्छा है, एक्सेलरेशन ठीक है, सारी चीज़ें हैं। अगर आप भीड़ भाड़ में चलाते हो बहुत ज़्यादा मज़ा आती है। लेकिन अगर आप टॉप स्पीड की तरफ भगाते हो, थोड़ा सा एग्रेसिव लेना चाह रहे हो, बाइक को सिक्सटी सेवेंटी के ऊपर पुश करते हो, तो यहाँ पे एक देखने वाली चीज़ क्या है कि iQube में आपका हब मोटर लगी है, मतलब इसकी जो मोटर है पीछे वाले टायर से कनेक्ट है, और आप स्कूटी है तो यहाँ पे बैठते भी पीछे की तरफ हो, तो यहाँ पे पूरा वेट जो है आपका स्कूटर के पीछे की तरफ जाता है, तो कहीं ना कहीं टॉप स्पीड में आगे वाला जो टायर है वो थोड़ा सा ग्लाइड करता है, तो वहाँ आपको उतना कॉन्फिडेंस नहीं आता है। वहीं पे जो Rizta है, यहाँ पे जो मोटर है वो बाइक के बीच में लगी हुई है और बाकी आपका बेल्ट ड्रिवन है, तो यहाँ पे कहीं ना कहीं इसका जो ग्रेविटी सेंटर है वो आपका बीच में है, तो उसकी वजह से आपकी जो हाई स्पीड है, आप सेवेंटी पे चला रहे हो, सेवेंटी फाइव पे चला रहे हो, सेवेंटी एट पे चला रहे हो, वहाँ पे भी काफ़ी ज़्यादा स्टेबल रहती है और ओवरऑल थोड़ी सी बड़ी भी देखने में लगती है, तो शायद उसकी तरफ से भी कहीं ना कहीं इसको थोड़ा सा एज मिल रहा हो। तो यहाँ पे मैंने इसकी जो राइड क्वालिटी है वो थोड़ी सी ज़्यादा बेटर पाई iQube से। तो भाई अब बात कर लेते हैं राइडिंग मोड्स की। तो यहाँ पे दोनों स्कूटर्स में दो दो राइडिंग मोड मिलते हैं। यहाँ पे आपको इको पावर मिलता है, यहाँ पे आपको इको जिप मिलता है, और दोनों राइडिंग मोड की परफॉर्मेंस में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है। मतलब कैसे डिफरेंस है कि इसका इको Rizta का और जो iQube का इको ऑलमोस्ट सेम है, और इसका जो जिप है और इसका जो पावर मोड है iQube का वो भी ऑलमोस्ट सेम है। लेकिन आपको मोस्ट ऑफ the time मुझे लगता है कि आपको जिप में या फिर पावर मोड पे ही चलाना पड़ेगा, क्योंकि जो आपका इनका इको मोड है ना वो काफ़ी ज़्यादा स्लो हो जाता है। आप थोड़ा भी मतलब हल्का सा भी अगर आप राइड को एंजॉय करना चाहते हो तो आप नहीं कर पाओगे। तो इस चीज़ को थोड़ा सा सुधारने की ज़रूरत है। मुझे लगता है इको मोड को भी थोड़ा सा तो ज़्यादा मतलब आपको एनर्जेटिक बनाना चाहिए, थोड़ा सा ज़्यादा इनिशियल उसमें देना चाहिए कि एटलीस्ट आपको इको मोड में चलाने में भी थोड़ी सी मज़ा आए। ठीक है, अब बात कर लेते हैं आपको मीटर कंसोल की। तो जैसा कि आपको पता है कि दोनों ही इलेक्ट्रिक स्कूटर्स हैं तो काफ़ी ज़्यादा कनेक्टिविटी मिल जाती है। ब्लूटूथ कनेक्टिविटी का ऑप्शन दोनों में ही अवेलेबल है, मैप्स का भी ऑप्शन दोनों में ही अवेलेबल है। बट यहाँ पे जो Rizta है यहाँ पे जो आपका बेस मॉडल आता है वहाँ पे आपको ब्लैक एंड वाइट डिस्प्ले मिल जाता है, बाकी जो अपर के दोनों मॉडल आते हैं वहाँ पे कलर डिस्प्ले मिल जाता है। वहीं पे अगर आप iQube में आओगे तो यहाँ पे जो बेस मॉडल आते हैं आपके टू पॉइंट टू में जो बेस मॉडल आता है और थ्री पॉइंट फोर में जो बेस मॉडल आता है वहाँ पे मिलता तो पाँचों में ही आपको कलर डिस्प्ले है, लेकिन बेस मॉडल्स के आपके डिस्प्ले काफ़ी ज़्यादा छोटे हैं और उतने अच्छे देखने में नहीं लगते। बाकी जो एस टी मॉडल्स आते हैं वहाँ पे आपको टच स्क्रीन देखने को मिल जाता है, तो वो एक चीज़ बेटर है डिस्प्ले में। बट मुझे नहीं लगता स्कूटी में ऐसा कोई टच स्क्रीन देने का कोई बहुत ज़्यादा बेनिफिट है मेरे हिसाब से, क्योंकि भाई रग्ड यूज़ करना है आपको, मोबाइल फ़ोन में टच स्क्रीन होता है, आपको पता है मोबाइल जेब में आप रखते हो, उसमें आपको गार्ड लगाना पड़ता है, गिर गया तो दिक्कत है। और मुझे नहीं लगता कि आप स्कूटी ड्राइव करो तो उस समय इतनी ध्यान दे पाओगे। कहीं ना कहीं जो बटन्स होते हैं उसी को मैं प्रेफर करता हूँ, वो ज़्यादा ईजी टू यूज़ होते हैं और ज़्यादा रग्ड भी होते हैं, उतनी जल्दी ख़राब नहीं होते। टच स्क्रीन आप उतना ज़्यादा मैनुअली देख नहीं पाओगे, जब स्कूटी खड़ी है तभी आप उसको यूज़ कर सकते हो। तो ये सारे फीचर्स थे। आप लोग मुझे बताइएगा कि आपको ये दो दोनों मॉडल हैं ये कैसे लगे। एक बार मैं कंक्लूज़न की तरफ आ जाता हूँ। तो मेरे ख्याल से भाई आ, कि आपके पास जो iQube है यहाँ पे ऑप्शंस ज़्यादा मिल रहे हैं, आपको पांच ऑप्शंस मिल रहे हैं, तो ज़्यादा लोग एक तरह से मतलब आपको ज़्यादा ऑप्शंस मिल रहे हैं तो आप अपने हिसाब से अपनी रिक्वायरमेंट आपसे ईजिली सेलेक्ट कर पाओगे। चार्जिंग स्पीड थोड़ी सी ज़्यादा मिल रही है तो ये थोड़ा सा बेनिफिट है। इसके अलावा टी वी एस का ब्रांड है तो आपको जगह जगह इसके सर्विस सेंटर देखने को मिल जाएंगे, जगह जगह इसके शोरूम देखने को मिल जाएंगे, तो ये रीचेबल ज़्यादा हो जाता है। वहीं पे अगर आप Rizta की तरफ जाओगे तो यहाँ पे आपको मॉडल भले ही कम मिल रहे हैं, हाँ, बट यहाँ पे फीचर्स थोड़े से ज़्यादा आपको मिल रहे हैं। ओवरऑल जो राइड क्वालिटी है वो आपको ज़्यादा बेटर मिल रही है। इसके अलावा जो बूट स्पेस है वो बड़ा मिल जा रहा है और फर्स्ट फैमिली स्कूटर है तो कहीं ना कहीं ये ज़्यादा कंफर्टेबल है। अगर आप एक पारिवारिक बंदे हो, आपको अपनी फैमिली के साथ चलना है, आपके पास रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा है, भाई मार्केट भी आपको जाना है, बच्चों को भी लेके जाना है, तो उस हिसाब से ये स्कूटर आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाला है, क्योंकि ज़्यादा कंफर्ट मिलेगा और राइड क्वालिटी बेटर है, तो आप ज़्यादा सेफ भी महसूस करोगे। तो मुझे आप बताइएगा कि आपको इन दोनों स्कूटर्स में से कौन सा इलेक्ट्रिक स्कूटर ज़्यादा पसंद आया है, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसी के साथ ये व्लॉग एंड करता हूँ। सोशल मीडिया हैंडल मेरा यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है, I am dot solo traveller, वहाँ पे आप मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हो। Ride hard, ride safe. This is Ram solo traveller signing off. Keep being awesome.